रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
मुंह से निकलते ही हर इच्छा होगी पूरी। आज की अमावस्या की रात इन छह राशि वालों की अब लगने वाली है लॉटरी। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हिंदू पंचांग के मुताबिक फागुन साल का आखिरी महीना होता है और इस महीने में होली समेत कई सारे अन्य व्रत और त्यौहार पड़ते हैं। ऐसे में दोस्तों, आज की रात फागुन अमावस्या की रात है और दोस्तों, यह अमावस्या सभी अमावस्याओं में से बेहद ही ज़्यादा खास मानी जाती है। दोस्तों, संयोग देखिए कि इस बार इस अमावस्या पर दो बड़े संयोग बन रहे हैं। जी हाँ, बता दें कि इस अमावस्या पर सिद्धि योग और शिव योग का संयोग भी बन रहा है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि यदि आप अपने जीवन में कोई भी परेशानी को झेल रहे हैं, अगर आपके काम बनते बनते रुक जाते हैं या फिर आपको नौकरी नहीं मिल रही है, आपके हाथ में धन नहीं रुकता, तो आज की रात यानी कि फागुन अमावस्या की रात में आप किसी भी काले कुत्ते को तेल में लगी हुई रोटी ज़रूर खिला दें। इससे आपके गुप्त दुश्मन का प्रकोप आपके ऊपर से कम हो जाएगा। साथ ही साथ आपके जीवन में सुख समृद्धि और शांति आएगी। दोस्तों, इसी के साथ आप फागुन अमावस्या की रात को अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर या फिर अपने आंगन में पांच घी के दिए ज़रूर जला दें। इस उपाय को करने से आपके घर में माता लक्ष्मी जी का वास होगा। इसके साथ ही साथ आपके घर से सभी नकारात्मक ऊर्जा या कहीं नकारात्मक शक्तियां दूर चली जाएंगी। दोस्तों, बता दें कि यह अमावस्या कुछ राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा शुभ और फलदायी रहने वाली है और इस अमावस्या के अद्भुत संयोग से कुछ राशियों के भाग्य में परिवर्तन होने के अब योग बन रही हैं। साथ ही साथ इन राशि वालों को अब ढेरों अनेक खुशियां भी मिलने वाली है। तो आइए जान लेते हैं कि आखिर यह भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिनकी हम यहाँ पर बात कर रही हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिख दें। तो चलिए शुरू करती हैं।
दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। बताना चाहेंगे कि मेष राशि के लोगों के लिए अमावस्या की रात खत्म होते ही इनके भाग्य के द्वार खुल जाएंगे। जी हाँ, बता दें कि व्यापार में भी अब इन्हें अधिक धन लाभ प्राप्त होगा। ये लोग अब बहुत ही लकी साबित होने वाली हैं। इनके जीवन में अब खुशियों का आगमन होगा। किसी भी कार्य में इनके अब रुकावट नहीं आएगी। पारिवारिक संबंध में आपकी अब मजबूती आएगी। बुजुर्गों से आशीर्वाद लेकर आप अपने हर कार्य को शुरू करें, इससे आपको अपने हर कार्य में सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है तुला राशि। बताना चाहेंगे कि इस अमावस्या के शुभ संयोग से तुला राशि वालों की अगर हम बात करें तो इन लोगों की कई सारी परेशानियां अब दूर हो जाएंगी। इसके अलावा जो लोग नौकरी की तलाश में भटक रही हैं उन्हें अब नौकरी अवश्य मिल जाएगी। इसके साथ ही साथ पैसों से संबंधित सभी मुश्किलें भी आपकी ख़त्म हो जाएंगी। बस इस बात का आप ध्यान रखें कि किसी भी काम को करने में आप जल्दबाजी ना करें। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। बता दें कि अमावस्या की रात ख़त्म होते ही कन्या राशि के लोग बहुत अधिक लकी साबित होने वाले हैं। जी हाँ, बता दें कि आपको व्यापार में आ रही परेशानियां अब आपकी दूर हो जाएंगी। वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य जीवन में आपकी खुशियां आएंगी। संतान पक्ष की ओर से कोई बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है। इस दौरान आप अपने इष्ट देव की आराधना ज़रूर करें, आपके सभी काम ठीक होंगे। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। बता दें कि अमावस्या की रात खत्म होते ही सिंह राशि के जातकों के लिए बहुत ही शुभ अवसर शुरू होने वाली हैं। खास करके विद्यार्थी वर्गों के लिए बहुत ही यह समय लकी साबित रहने वाला है। इन्हें इनके करियर में सफलता प्राप्त होगी और उन्नति मिलेगी। आने वाला समय आपके जीवन का सबसे सुनहरा समय साबित होगा। आमदनी के नए स्रोत भी आपको उपलब्ध होंगे। धन संबंधित परेशानियां अब आपकी दूर होंगी। नौकरी के क्षेत्र में चल रहा प्रयास आपका अब सफल होगा। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि अगली जो राशि है वो है मकर राशि। बता दें कि अमावस्या की रात खत्म होते ही आपके जीवन में कई सारे बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। इस दौरान आपके आय में वृद्धि की संभावना है। किसी अन्य तरीके से भी आर्थिक लाभ आपको होगा। मित्रों के साथ आपकी भेंट होगी। महिला मित्रों से विशेष लाभ आपको मिलेगा। व्यापार में भी आपको इस दौरान लाभ देखने को होगा।
संतान और जीवन साथी से आपको सुख प्राप्त होगा। विवाह के भी आपके योग बन रहे हैं। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। चिंता से मुक्ति का अनुभव आप करेंगे। मित्रों के साथ किसी प्राकृतिक स्थान पर जाने की योजना बन सकती है। यह समय आपके लिए आर्थिक लाभ के कई सारे अवसर लेकर आया है। दोस्तों, अंतिम राशि है कुंभ राशि। बताना चाहेंगे, इस दौरान आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आपकी रचनात्मक और कलात्मक शक्तियों में भी वृद्धि होगी। मानसिक रूप से इस दौरान आप वैचारिक स्थिरता की अनुभूति करेंगे। इस दौरान आपके घर में शांति और आनंद का वातावरण रहेगा, जो कि आपके मन को प्रसन्न रखेगा। नौकरी करने वाले लोगों को नौकरी से इस दौरान लाभ और सहकर्मियों से सहयोग मिलेगा। कार्य सिद्धि तथा आपको यश भी प्राप्त होगा। शारीरिक स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। आपके अधीन कार्य करने वालों का आपको सहयोग मिलेगा। मातृ पक्ष से अच्छे समाचार आपको इस दौरान मिलेंगे। विरोधियों पर आप इस दौरान विजय प्राप्त कर पाएंगे। अपनी वाणी पर हालांकि आपको संयम रखने की ज़रूरत है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।